Aaj Ki Baat, स्वागत। आज तीन जनवरी है और तीन जनवरी मतलब क्रांति ज्योति सावित्रीबाई फुले, इनका जन्मदिन। बहुत सारे लोगों ने इसे वास्तव में शिक्षक दिवस के रूप में मनाने का एक ऐलान भी किया है और वे मनाते भी हैं। लेकिन ये जो बात है कि क्रांति ज्योति सावित्रीबाई फुले को उनके जन्मदिन पर एक शिक्षिका दिवस के रूप में अभिवादन करना, इसे आगे बढ़ाना और इस दिवस के साथ बने रहना, ये तीनों ऐसी बातें हैं कि जिनके द्वारा हम अपने वर्तमान जीवन को भी एक बेहतर मार्गदर्शन दे सकते हैं। दरअसल क्रांति ज्योति सावित्रीबाई फुले ये एक नाम नहीं है, दरअसल ये है जोड़ी। जोड़ी का मतलब हुआ फुले दंपत्ति, यानी कि क्रांतिबा ज्योतिबा फुले और क्रांति ज्योति सावित्रीबाई फुले, ये दोनों मिलकर एक हो जाते हैं। और इसलिए शायद जब हम भारत में नारी सशक्तिकरण या फिर नारीवादी आंदोलन को आगे बढ़ाते हैं तो फिर ये जोड़ी उसके मार्गदर्शन में खड़ी हो जाती है, एक आदर्श बन जाती है। और उसका महत्वपूर्ण कारण है कि क्रांति ज्योति सावित्रीबाई फुले एक ऐसी अग्रणी नेत्री है भारत के सामाजिक बदलाव के आंदोलन की, जिन्होंने आधुनिक भारत में लड़कियों के लिए, दबे कुचले वर्गों के लिए, अछूतों के लिए स्कूल खोलकर एक नई क्रांति को जन्म दिया है। अब उसके पहले का वो वक्त देखिएगा, उस वक्त में स्त्रियों को, अछूतों को, दबे कुचले वर्गों को पढ़ने की इजाजत नहीं है, उन्हें शिक्षा से वंचित रखा गया है। ब्रिटिशर्स जब आए भारत में तो धीरे-धीरे ये व्यवस्था बनती है कि वे एक रिजोल्यूशन भी पास कर लेते हैं कि हम सबको शिक्षा देंगे, और वो जो शिक्षा का थोड़ा सा छोटा सा जो प्रभाव निकल कर आया, उस प्रभाव ने ज्योतिबा फुले को शिक्षा दी। वैसे उन्हें इस व्यवस्था में वैसे भी लिखने पढ़ने का अधिकार तो नहीं था, लेकिन इन स्कूलों से जो मिशनरियों के द्वारा शुरू हुए, इन स्कूलों से उन्हें शिक्षा मिली, थोड़ी मिली, बहुत ज़्यादा नहीं, लेकिन इस शिक्षा का जो ऊर्जा है, इसकी जो ताकत है, इसकी जो एनर्जी है, वो ज्योतिबा फुले जान गए। और फिर ज्योतिबा फुले ने ये प्रण कर लिया कि इस काम में अपनी सहचारिणी यानी कि सावित्रीबाई को भी साथ रखना चाहिए। वो भी पढ़ी लिखी नहीं थी। ज्योतिबा फुले ने उन्हें पढ़ाया, तैयार किया और क्रांति ज्योति सावित्रीबाई फुले में वो ललक थी, वो बात थी, उनकी अपनी जिद थी और उनकी अपनी तैयारी भी थी कि वो तैयार हो गई पढ़ने लिखने के लिए और फिर उसके बाद पढ़ाने के लिए। अध्यापिका का ट्रेनिंग ली उनने, सगुणा के साथ, फातिमा के साथ सावित्रीबाई लड़कियों को पढ़ाने लगी। दरअसल ये पढ़ाना, स्कूल खोलना, ये ऐसे सुनने में बड़ी सामान्य चीज लगती है, सामान्य बात लगती है, लेकिन ये सामान्य बात नहीं है। और उस वक्त में जब उन्होंने इस कार्य को शुरुआत की तो उस वक्त की स्थिति ये थी कि स्त्रियों को, लड़कियों को, बच्चियों को पढ़ने लिखने का अधिकार नहीं था। अछूतों को, शूद्रों को खासकर वर्ण व्यवस्था में पढ़ने लिखने का अधिकार नहीं, क्योंकि वो तो आदेश ही था, राज आज्ञा के रूप में माना जाता था कि अछूतों को, पिछड़ों को, शूद्रों को, लड़कियों को, ये सब एक बराबर रख दी, इन्हें पढ़ने लिखने का अधिकार नहीं। लेकिन जब सावित्रीबाई और ज्योतिबा ने ये पहल की और जब पहली स्कूल उन्होंने खोली, आधुनिक भारत की पहली शिक्षिका बन गई वो। ज्योतिबा फुले का बड़ा स्पष्ट और सामान्य सोच के साथ ये बात है उनकी, जिसमें पूरी स्पष्टता है उनके पास। ज्योतिबा फुले कहते हैं कि घर की मुखिया स्त्री होती है और अगर उसे पढ़ा लिखा दिया जाए तो उस परिवार को प्रगति करने से कोई रोक नहीं सकता। और इसलिए वो इस शिक्षा पर बड़े केंद्रित थे। लेकिन आज जब हम सावित्रीबाई फुले को उनके जयंती दिवस पर याद करते हैं तो इस बात को भी समझना होगा कि सावित्रीबाई फुले ये केवल शिक्षा के आंदोलन से नहीं जुड़ती, केवल स्कूलें नहीं खोलती, वो संपूर्ण सामाजिक बदलाव के आंदोलन पर केंद्रित होती है। फिर उसमें साहित्य भी है, फिर उसमें संस्कृति भी है, उसमें धर्म भी है, उसमें समाज भी है, उसमें अर्थ कारण भी है।
और ये संपूर्ण सर्वांगीण बदलाव की बात को लेकर सावित्रीबाई और ज्योतिबा दोनों आगे बढ़ते हैं। और इसलिए जब विशेषण देकर जब उनको बुलाया जाता है तो क्रांतिबा ज्योतिबा फूले, क्रांति ज्योति सावित्रीबाई फुले, इस तरह से उन्हें बुलाया जाता है। तो ये क्रांतिबा और क्रांति ज्योति, ये दोनों कैसे क्रांतिबा है? आज के वक्त, इस समय में, वर्तमान में हमने उनसे क्या सीखना है? तो देखिएगा, उस वक्त में उन्होंने स्थितियाँ तो इतनी बुरी थी कि जब उन्होंने स्कूल खोली तो स्कूल में जब सावित्रीबाई जा रही है तो लोग कीचड़ उछाल रहे हैं, लोग गोबर फेंक रहे हैं, रुक नहीं रही वो। अपने साथ एक दूसरी साड़ी लेकर चल देती थी और जाकर स्कूल में वो जो कीचड़ और गोबर वाली जो साड़ी है उसे बदलकर फिर नई साड़ी पहनकर अपने काम में लग जाती थी, अपने काम में जुट जाती थी। छह लड़कियों के साथ उन्होंने पहली स्कूल शुरू की। लेकिन ये जो सावित्रीबाई की जिद है, इस जिद ने एक ऐसे बदलाव को हमारे सामने लेकर आए कि आज इतनी लड़कियाँ हमें पढ़ी लिखी दिखती हैं। इसमें किसी जाति धर्म की वर्ण की बात नहीं है। सारी लड़कियाँ, सब लड़कियों के लिए पढ़ने लिखने की व्यवस्था आधुनिक भारत में पहली शिक्षिका बनकर सावित्रीबाई ने, सगुणा ने, फातिमा ने, इन लोगों ने शुरू की। और देखिए कि इस काम को जब वे आगे बढ़ाते हैं तो यही शिक्षा पर नहीं रुकते, वे आगे बढ़ते हैं और बाल हत्या प्रतिबंधक गृह की स्थापना कर लेते हैं। आप देखिए, इस वक्त भी बाल हत्या पर कितने जुर्म होते हैं और उसके प्रतिबंध के लिए आज भी इस वक्त में काम करते हैं लोग। लेकिन ये काम फूले दंपत्ति ने उस वक्त शुरू कर दिया और वो भी उनके लिए, वो विधवाएँ जो छोटी छोटी बच्चियाँ जिनकी शादी हो जाती थी बड़े उम्र के पुरुषों के साथ और फिर उनकी मृत्यु होने पर ये विधवा हो जाती थी, इनकी बड़ी कम उम्र थी और इनके साथ समाज में ये एक दूसरी व्यवस्था थी जो जिस व्यवस्था के द्वारा इनमें इन पर अत्याचार भी होते थे और इन अत्याचारों में कई बार ऐसा हो जाता था कि उन्हें गर्भधारणा हो जाती थी और इसके बाद उन बच्चों को जन्म देने के लिए ज्योतिबा सावित्रीबाई ने एक इश्तेहार ही छपवा दिया था और उन्होंने कहा कि बहनों यहाँ आओ, विधवाओं यहाँ आओ और यहाँ गोपनीय तरीके से किसी को पता नहीं चलेगा, अपने बच्चे को जन्म दे दो। उन पर कई बार आत्महत्या की नौबत आ जाती थी। ऐसा नारकीय जीवन जो है उस, उस नारकीय जीवन से निकाला है सावित्रीबाई फुले ने और ज्योतिबा ने।
तो इस तरह से वो लेकर आए, फिर उन बच्चों को यहीं पर उनका लालन पालन होगा, मतलब उनके जो संरक्षा गृह थे वहीं पर, विधवाओं के लिए भी संरक्षण गृह और बालकों के लिए भी अनाथालय जो होते हैं वो संरक्षण गृह, ये उन्होंने उस वक्त शुरू किए। तीसरी बात, वो इस तरह का एक और काम शुरू करते हैं, और वो काम क्या है? वो काम ये है कि सावित्रीबाई और ज्योतिबा दोनों मिलकर एक जन जागरण की मुहिम चलाते हैं, और इन जन जागरण में साहित्य है, जिसमें साहित्य में नाटक है, कविताएँ हैं और इसका प्रस्तुतिकरण है। उन्होंने सिर्फ कविताएँ लिखी नहीं, उनको प्रस्तुत किया, लोगों को एड्रेस भी किया, लोगों को अपील किया। मतलब एक जो उद्देश्य परक जो कविता होती है, वो कविता क्रांति ज्योति और क्रांतिबा दोनों ने इस समाज को दी है। और उसके पीछे का उद्देश्य यह है कि जिस भाषा के द्वारा, जिस कला के द्वारा लोग समझ सकते हैं, जिस भी तरह से समझ सकते हैं, जिस विधि से समझ सकते हैं, उस विधि को समझाना। सत्यशोधक समाज की वो स्थापना करते हैं। ये सत्यशोधक समाज को वास्तव में उन्होंने सार्वजनिक सत्य धर्म कहा, और ये सार्वजनिक सत्य धर्म का मतलब हुआ कि सत्य की खोज करना, जिसकी जरूरत आज भी है। बहुत सारा अंधविश्वास हमारी जीवन शैली में शामिल होता है। उन्होंने इस अंधविश्वास से लोगों को निकालने के लिए, यानी फिर यहाँ शिक्षा बुनियादी तौर पर जुड़ जाती है। तो हर जगह में शिक्षा का उन्होंने इस तरह से अपने पूरे आंदोलन में इस्तेमाल किया, और इस तरह से ये जो संपूर्ण शैक्षिक क्रांति का अभियान है, इस अभियान को ये फुले दंपति लेकर चली। सावित्रीबाई उसमें अग्रणी, क्रांतिबा ज्योतिबा फुले उनका साथ दे रहे हैं, और क्रांति ज्योति लड़कियों की शिक्षा के लिए पहल कर रही है। और ये शिक्षा की पहल करते करते उन्होंने एक दो नहीं, पांच छह छह स्कूलें शुरू कर दी, और इन सारे स्कूलों में लड़कियों को पढ़ाना शुरू किया। अब देखिएगा, इस वक्त में हम शिक्षा के क्षेत्र में बहुत सारी समस्याओं से जूझ रहे हैं, और उसमें एक बड़ी समस्या है कि शिक्षा में आने वाला खर्च। ज्योतिबा फुले ने उस वक्त हंटर कमीशन को अपना एक प्रतिवेदन दिया। प्रतिवेदन में वे लिखते हैं कि वे सभी के लिए अनिवार्य और निःशुल्क शिक्षा होनी चाहिए। साक्षरता का वो अभियान जो ज्योतिबा फुले, क्रांति ज्योति सावित्रीबाई फुले इन्होंने शुरू किया, वो अभियान आज भी हम पूरी तरह से उसे संपूर्ण रूप रूप तक नहीं पहुंचा पाए हैं। आज जब सावित्रीबाई को याद करते हैं तो उनके इस संघर्ष को भी याद करना होता है। सावित्रीबाई सिर्फ यही नहीं रुकती हैं, वो सामाजिक जनजीवन में जहाँ अछूतों के लिए पानी नहीं है सार्वजनिक जगह पर, वो अपने घर का कुआँ खोल देते हैं। ज्योतिबा और सावित्रीबाई दोनों मिलकर। अभी इसके लिए परिवार का विरोध होता है, वो वो एक दूसरी बात है। वो तो घर छोड़कर निकल जाते हैं, लेकिन अपना कुआँ खुला कर देते हैं। और ये जो सुरक्षा गृह जो स्थापन करते हैं तो यहाँ किसी जाति धर्म का कोई बंधन नहीं है। किसी भी जाति, किसी भी धर्म की कोई भी लड़कियाँ, कोई भी महिलाएँ यहाँ आकर अपनी सुरक्षा को पा सकती है। इतना विश्वास ज्योतिबा फूले और क्रांति ज्योति सावित्रीबाई फुले देते हैं। और इस विश्वास को देखिएगा कि वो सिर्फ कहते नहीं हैं बल्कि करके दिखाते हैं। और ये जो करके दिखाने वाले लोग होते हैं, यही वास्तव में सामाजिक बदलाव के खास पुरोधा होते हैं। उसी विधवाओं के सुरक्षा गृह में जहां काशीबाई ने एक बच्चे को जन्म दिया, उसी बच्चे को जो क्रांतिबा ज्योतिबा फूले और क्रांति ज्योति सावित्रीबाई फुले अपने पास रख लेते हैं, अपना बेटा बनकर बनाकर उसका लालन पालन करते हैं। यशवंत उनका नाम, जो क्रांतिबा ज्योतिबा फुले और क्रांति ज्योति सावित्रीबाई फुले का बेटा कहलाता है। ये जो कृति में लेकर आते हैं बदलाव, ये कृति में बदलाव है। क्रांति ज्योति सावित्रीबाई जब उनका अंतिम समय की अगर वो उस घटना को याद करें तो प्लेग फैला हुआ था देश में, और वो प्लेग के मरीजों की सेवा करते करते उन्हें डॉक्टर यशवंत के, यानी अपने बेटे यशवंत के क्लिनिक में लाते लाते उन बच्चों को लेकर उन मरीजों को लेकर आती रही। और वहीं पर इसी दौरान वो भी प्लेग से ग्रसित हो गई और उन्हें इस दुनिया से विदा लेना पड़ा। लेकिन तीन जनवरी की ये जो बात है, जब सावित्रीबाई का जन्म होता है सातारा के नाय गांव में नेवसे पाटिल के यहाँ, तो उस वक्त उनकी वो जो आभा है, उस आभा को देखकर भी लोग ये कहते थे कि ये लड़की बड़ी धीर गंभीर है, और उसका ये जो धीर गंभीर स्वभाव, यही बात उनकी जिंदगी भर बना रहा। और आज हम देखते हैं कि हमारे यहाँ ये जो नायकत्व मिला है शिक्षा के आंदोलन का, आधुनिक भारत की पहली महिला शिक्षिका बनने का ये जो ओहदा मिलता है, ये क्रांति ज्योति सावित्रीबाई फुले को मिलता है। यहाँ रुकते हैं। क्रांति ज्योति सावित्रीबाई फुले की उस पूरे संघर्ष को, उनके पूरे काम को अभिवादन करते हैं। अगले दिन आपसे मिलेंगे Aaj Ki Baat में। तब तक के लिए हमें इजाजत दीजिएगा।